एक बार की बात है, एक कछुआ और एक खरगोश थे। खरगोश बहुत तेज था और उसे यह दिखाना अच्छा लगता था कि वह कितनी तेज दौड़ सकता है। दूसरी ओर कछुआ धीमा लेकिन स्थिर था। एक धूप वाले दिन खरगोश ने कछुए को चिढ़ाते हुए कहा, मुझे यकीन है कि मैं तुम्हें दौड़ में हरा सकता हूँ, भले ही मैं उछलूं और तुम रेंगो। कछुआ मुस्कुराया और चुनौती स्वीकार कर ली। दौड़ देखने के लिए जानवर आसपास इकट्ठा हो गए। रेडी स्टेडी गो, कौवा चिल्लाया। खरगोश तेजी से आगे बढ़ गया और कछुए को काफी पीछे छोड़ दिया। खरगोश को अपनी गति पर इतना भरोसा था कि उसने एक पेड़ के नीचे झपकी लेने का फैसला किया, क्योंकि उसे लगा कि उसके पास जीतने के लिए बहुत समय है। इस बीच कछुआ हार न मानते हुए कदम दर कदम आगे बढ़ता रहा। उसने खरगोश को सोते हुए देखा और अपनी धीमी गति से चलता रहा। जब खरगोश जागा तो उसने कछुए को फिनिश लाइन के पास देखा। वह जितनी तेज दौड़ सकता था दौड़ा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। कछुआ फिनिश लाइन पार कर चुका था और रेस जीत गया। कहानी का सार यह है कि धीमे और स्थिर व्यक्ति ही दौड़ में जीतते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने तेज हैं, अगर आप चलते नहीं रहते। कछुए ने हमें यह सिखाया कि दृढ़ संकल्प और दृढ़ता आवश्यक है।